Hi everyone, welcome to my channel. आज की वीडियो होने वाली है Iba cosmetic one brand makeup look. और ये जो आप लुक देख रहे हो ना, ये लुक मैंने Iba cosmetic के प्रोडक्ट के साथ में ही क्रिएट किया है। और अगर आप लोगों को ये प्रोडक्ट चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और आगे वीडियो में जाने से पहले मैं आप लोगों से बोलना चाहूँगी, मेरी वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना, मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना मत भूलना, जहाँ मैं ढेर सारी रील्स डालती हूँ। तो चलो अब चलते हैं वीडियो की तरफ। तो ये है वो बॉक्स जिसकी मैं बात कर रही थी, Iba must have complete makeup box. इसमें सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी, like foundation, compact, lipstick, concealer. और नीचे वाले बॉक्स में आपको देखने को मिल जाएगा primer, shadow, cheek tint, highlighter, mascara, kajal, liner, सब कुछ कंप्लीट बॉक्स है। गिफ्ट करने के लिए भी बेस्ट रहेगा। और अभी मेकअप स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले मैं यूज़ करूंगी ईबा का photo perfect HD face primer. ये प्राइमर ओपन पोर्स को मिनिमाइज करता है, फाइन लाइंस को हाइड करता है, जेल बेस है, मैट फिनिश टेक्सचर है इसका और काफ़ी स्मूथली स्किन में लग जाता है। और अभी मैं फेस पे कलर करेक्टर यूज़ कर रही हूँ, जहाँ जहाँ पर भी मुझे डार्कनेस है फेस पे। फाउंडेशन के लिए मैं यूज़ करने जा रही हूँ Iba must have waterproof liquid foundation. ये फाउंडेशन फुल कवरेज है, मैट फिनिश प्रोवाइड कराता है और काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, लॉन्ग लास्टिंग है। अगर आपकी ड्राई स्किन है, आप इसको यूज़ करना चाहते हो तो आप कोई भी सीरम फाउंडेशन में ऐड करके या फिर मॉइस्चराइजर ऐड करके then use करना, बहुत ही बेस्ट रिजल्ट रहेगा। और ना अभी आप देख सकते हो काफ़ी स्मूथली स्किन में लग गया, बिल्कुल हैवी नहीं है यार, काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट है, केकी नहीं करता अगर आप अच्छे से ब्लेंड करते हो। अभी मैं नेक पे भी इसको लगा लूंगी ब्लेंडर की हेल्प से। सो फॉर कंसीलर मैं यूज़ कर रही हूँ Iba must have waterproof concealer. ये कंसीलर भी बहुत अच्छा है, इसका टेक्सचर मैट है गाइस, काफ़ी लॉन्ग लास्टिंग है। शेड जो मैं यूज़ कर रही हूँ वो है मीडियम और मैं अपने अंडर आइज एरियाज पे लगा लूँगी। और देख सकते हो आप ब्लेंड करने पर बहुत ही अच्छे से ये ब्लेंड हो जा रहा है, बिल्कुल भी केकी नहीं करेगा। फेस के हाईलाइटेड पॉइंट्स पे मैं इसको लगाऊंगी और उसके बाद वेट ब्लेंडर की हेल्प से इसको अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। गाइज ये मैट है तो आप जल्दी से इसको ब्लेंड कर लेना, नहीं तो ये सूख जाएगा तो थोड़ा ब्लेंड करने में प्रॉब्लम होगी। और अब मैं यूज़ कर रही हूँ lip and cheek tint Iba का, और ये है टाइमलेस मोका। इसका जो ये कलर है ना बहुत ही ज़्यादा पिगमेंटेड है गाइज और ना बहुत ही अच्छे से ना ये ब्लेंड हो जाता है। आप देख सकते हो बिल्कुल भी आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी इसको ब्लेंड करने के लिए और काफ़ी पिगमेंटेड है, लॉन्ग लास्टिंग भी है और डेली वाइज भी आप इसको यूज़ कर सकते हो और मीडियम स्किन टोन वालों के लिए भी ये बेस्ट रहेगा। अभी कॉम्पैक्ट के लिए मैं Iba must have compact use कर रही हूँ। ये बहुत ही बढ़िया कॉम्पैक्ट है, Medium Beige इसका शेड है, यहाँ पे पफ भी मिल जाएगा आपको देखने को। और गाइज ये ना लॉन्ग लास्टिंग है, वाटरप्रूफ है, इसका जो टेक्सचर है वो मैट है, आप खुद ही देख सकते हो कितना इजीली अच्छे से ना मैंने इसको अपने फेस पे लगा लिया और फेस का टेक्सचर देख सकते हो दोनों साइड पे कितना मैट लग रहा है। ऐसे ही मैं अपने नेक्स्ट चीक पर भी इसको अच्छे से कॉम्पैक्ट को लगा लूँगी, नेक पे भी फाउंडेशन को अच्छे से सेट कर लूँगी। अब मैं यूज़ कर रही हूँ ईबा का आई शेडो पैलेट। इसमें से मैं ब्राउन शेड पिक करके फिर नोज़ कॉन्टोरिंग करूँगी, then उसके बाद मैं फेस कॉन्टोरिंग करूँगी। नोज़ कॉन्टोरिंग के लिए जो ये ब्राउन शेड है ये परफेक्ट है, ना ही बहुत ज़्यादा डार्क है ना ही बहुत ज़्यादा लाइट है।
Iba must have eye shadow palette, ये मिनी आई शेडो पैलेट है, ट्रैवल फ्रेंडली भी है और इसमें टोटल नाइन शेड्स आते हैं जिसमें से कुछ शिमरी है कुछ मैट है और ये काफ़ी ज़्यादा पिगमेंटेड है। इसमें से मैं ब्राउन शेड पिक कर रही हूँ जिसकी हेल्प से मैं अपने डबल चिक्स को हाइड करूँगी, देन उसके बाद फोरहेड को भी हाइड कर लूँगी। और अभी मैं इसी आई शेडो पैलेट से ये डार्क पीच शेड पिक करूँगी एज अ ब्लश। ब्लश के लिए ये कलर बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है, काफ़ी ज़्यादा पिगमेंटेड है। जस्ट वन स्वाइप में आप देख सकते हो कितना अच्छा कलर आया हुआ है। और इसको ना दोनों चिक्स पे अप्लाई करने के बाद देन नोज पे चिन पे अप्लाई कर लूँगी और इसी आई शेडो पैलेट से ये लाइट पीच शेड पिक करूँगी एज अ ट्रांजिशन कलर के लिए और मैं इसको अपने क्रीज एरिया पे अच्छे से फ्लफी ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर लूँगी। देन उसके बाद ये थोड़ा सा ब्राउनिश पीची शेड पिक कर रही हूँ, इसको मैं आईलिड पर अच्छे से ब्लेंड करूँगी ब्रश की हेल्प से। आप देख सकते हो मैं ना एक थोड़ा सा स्मोकी टच देना चाह रही थी तो उसके हिसाब से मैं इसको लगा रही हूँ और काफ़ी अच्छे से दूसरी आई पे भी मैं इस तरह से क्रीज एरिया पे ब्लेंड कर लूँगी इसको। देन उसके बाद ये डार्क पीच शेड पिक कर रही हूँ और इसको मैं अपनी क्रीज एरिया पे आईलिड पर पूरे अच्छे से ब्लेंड कर लूँगी। थोड़ा सा ब्लेंडिंग में टाइम देना ताकि अच्छा सा आपको स्मोकी टच मिल सके। और बहुत ही सिंपल आई लुक है। देन ये मैंने ब्राउनिश पीची शेड लेके लोअर लैश लाइन पे भी अच्छे से इसको ब्लेंड कर लिया है। नेक्स्ट मैं ये डार्क पीच शेड पिक कर रही हूँ और इसको भी मैं अपनी लोअर लैश लाइन पर अच्छे से ब्रश की हेल्प से लगा लूँगी। सो फॉर आईलाइनर मैं यूज़ करने जा रही हूँ Iba cosmetic long stay liquid eyeliner. ये आईलाइनर मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया क्योंकि ना ये बिल्कुल भी ना चिप चिप नहीं है, बहुत जल्दी सूख जाता है ये। और इससे मैं एक विंग आईलाइनर क्रिएट कर रही हूँ। अभी लॉन्ग लास्टिंग है ये लाइनर, वाटर प्रूफ भी है, स्मज प्रूफ भी है, तो ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा मुझे इसकी बेस्ट लगी। और अभी आप देख सकते हो मैं दोनों आइज़ पे विंग आईलाइनर क्रिएट कर रही हूँ। और काजल के लिए ईबा का ये ऑल डे कोल काजल यूज़ कर रही हूँ, इससे मैं काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हुई। मैं इसे अपर लैश लाइन पे ही लगाने जा रही हूँ। और गाइज़ ये ना जस्ट वन स्वाइप में लग जाता है, लॉन्ग लास्टिंग भी है। और मस्कारा के लिए यूज़ कर रही हूँ ईबा का black and bold twenty four hour H D mascara. ये मस्कारा गाइज़ बहुत ही बेस्ट है, बहुत जल्दी ना सूख जाता है, बिल्कुल ना ऐसे चिप चिप टाइप नहीं है जो जैसे हमें मस्कारा पसंद नहीं होते चिप चिप वाले, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। और ना काफ़ी बढ़िया है ये। और अभी इसी को ना मैं यूज़ करूँगी अपने आईब्राउज पे, हल्का हल्का सा कॉर्नर साइड पे बस लगाऊंगी। और उसके बाद ना इस पुली ब्रश की हेल्प से इसको अच्छे से कॉम्ब कर लूँगी ताकि ये ना अच्छे से सेट हो जाए, फैले नहीं बिल्कुल भी। और बहुत ही नेचुरल सा लगा था इसको मैंने लगाया था। अब मैं यूज़ कर रही हूँ ईबा मस्ट हैव का ये हाइलाइटर। ये ना क्रीमी बेस्ड हाइलाइटर है, इसको मैं अपने हैंड पे लगा के देन ब्रश की हेल्प से हल्का हल्का सा लगाऊंगी। मुझे ऐसा लगा था ये कुछ ऐसा ही फेक टाइप में होगा, बट बिल्कुल भी नहीं गाइज। आप मेरे रिएक्शन से देखो, मैं बहुत ज़्यादा इम्प्रेस हुई थी इस हाइलाइटर से। बिल्कुल भी ऐसे लोकल टाइप का नहीं है, बहुत चंकी पार्टिकल्स हैं जिससे ये बहुत ही नेचुरल सा लगता है लगाने पे। मैं अपने फेस के हाईलाइटेड ए पॉइंट्स पे ही इसको लगाऊंगी और देन फोरहेड पे हल्का हल्का सा लगा लूँगी। डैपिंग मोशन में लगाना इसको, अगर रगड़ोगे तो वो फैल जाएगा। और अभी इसी हाइलाइटर से ना अपने आइज़ के इनर कॉर्नर को भी मैं हाईलाइट कर लूँगी हल्का हल्का सा बिल्कुल। सो फॉर लिपस्टिक मैं यूज़ करने जा रही हूँ ईबा कॉस्मेटिक की ये न्यूड शेड लिपस्टिक, और ये शेड मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया था।
मैट फॉर्म में है, मगर ये ना काफ़ी स्मूथली लिप्स पर लग जाती है। इसका जो टेक्सचर है काफ़ी स्मूथ है और काफ़ी हाइड्रेटिंग है ये लिपस्टिक। बिल्कुल भी केकी चिप चिप टाइप इस टाइप की लिपस्टिक नहीं है। तो ये लिपस्टिक मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आई। सो मेरा जो लुक है वो one brand makeup look ready है Iba cosmetic के साथ में। होप गाइज आप लोगों को मेरा ये लुक पसंद आया हो और सारे ही प्रोडक्ट के लिंक मैं आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूँगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.